Welcome to education 360 degree. आइए चर्चा करते हैं पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधनों के बारे में। देखिए, सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि आखिरकार वैश्विक जो राजनीति है वो वैश्विक पर्यावरण को लेकर आखिरकार क्यों चिंतित है, क्या ऐसे रीज़न हैं, क्या ऐसे कारण हैं जिनको लेकर वैश्विक राजनीति में बहुत ज़्यादा चिंता का माहौल बना हुआ है। देखिए, वैश्विक जो राजनीति है उस वैश्विक राजनीति में पर्यावरण संबंधी जो चिंता है उस चिंता के अंतर्गत कृषि भूमि की उर्वरकता का खोना, चराई जल संसाधनों की कमी होने के साथ-साथ जो जैव विविधता है उसको बहुत ज़्यादा हानि हो रही है, जिस हानि की वजह से वैश्विक राजनीति में पर्यावरण संबंधी जो चिंता है वो बहुत ज़्यादा गंभीर मुद्दा बन, बनता चला जा रहा है। इसके साथ-साथ जो पारिस्थितिकी तंत्र है, साथ ही साथ तटीय प्रदूषण के लिए जो वास्तविक खतरा आखिरकार उत्पन्न कैसे हो रहा है और उसे किस प्रकार से रोका जा सकता है, समुद्री जो पर्यावरण है वो पर्यावरण किस प्रकार से बिगड़ रहा है, ये सारी बातें वैश्विक पर्यावरण के मुद्दे को लेकर हैं। और वैश्विक जो राजनीति है वो कहीं ना कहीं इन सभी मुद्दों की वजह से बहुत ज़्यादा चिंता का विषय बनी हुई है। वैश्विक राजनीति में चिंता का माहौल है इन सभी मुद्दों को लेकर और सभी लोग दुनिया के राजनीति में जो लोग शामिल हैं वो सब लोग पर्यावरण संबंधी इन चिंताओं के मद्देनज़र अब पर्यावरण को बचाने का प्रयास करने की कोशिशें करने लगे हैं। देखिए, इस पर्यावरण को बचाने के लिए सबसे पहले 1992 में ब्राज़ील का एक शहर है रियो डी जेनेरियो, वहाँ पर एक पृथ्वी सम्मेलन अर्थ समिट की गई और इस अर्थ समिट में बहुत अलग-अलग तरह के विचार जो हैं वो बहुत सामने आए। यानी कौन-कौन से जो विचार थे, पहली चीज़ ये कि ग्लोबल नॉर्थ जो पहली दुनिया के देश हैं और ग्लोबल साउथ जो कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, बहुत पिछड़ी हुई कंट्री हैं, विकासशील राष्ट्र हैं, वो ये लोग अलग-अलग विचार इन दोनों ही दुनियाओं के नज़र आए। ग्लोबल नॉर्थ जो मानता है वो ये मानता है, ग्लोबल नॉर्थ यानी पहली दुनिया के देश जो कि विकसित देश हैं, डेवलप्ड कंट्री हैं, उनका ये मानना है कि जो ओजोन परत का क्षय हो रहा है और ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है, इस मुद्दों को लेकर ग्लोबल नॉर्थ के जो देश हैं वो कहीं ना कहीं चिंतित थे। और ग्लोबल साउथ ने एजेंडा 21 यानी जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं इन्हों इन्होंने एजेंडा 21 के द्वारा एक आर्थिक विकास और पर्यावरण प्रबंधन पर बहुत ज़्यादा ध्यान केंद्रित किया है। और ये जो 1992 का ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी सम्मेलन हुआ, ये पहला ऐसा अपने आप में सम्मेलन था दुनिया के अंदर जिसकी वजह से ये बातें निकलकर सामने आई कि हाँ, वैश्विक राजनीति में पर्यावरण को बचाने के कुछ प्रयास किए जा रहे हैं और दुनिया आखिरकार चिंतित है पर्यावरण को बचाने के लिए, और ये पहला कदम था। इसके बाद कॉमन्स क्या है, आखिरकार साझी संपदा, साझा क्या है? कॉमन्स वो संसाधन है जो किसी के स्वामित्व में नहीं है, यानी किसी एक व्यक्ति का, किसी एक देश का, किसी एक ग्रुप का कोई स्वामित्व नहीं है, कोई ओनरशिप नहीं है, ऐसे संसाधन हैं। बल्कि ये माना ये जाता है कि ये साझी संपदा है और पूरे समुदाय की है ये संपदा। जैसे environment, environment में यदि हम बात करें, पर्यावरण में यदि हम बात करें, हवा, हवा देखिए किसी एक व्यक्ति का, किसी एक राष्ट्र का, एक देश का इस पर स्वामित्व नहीं है। ऐसा नहीं कह सकते कि भारत के सीमा रेखा के अंदर जो हवा उपलब्ध है, जो एयर उपलब्ध है, उस पर भारत का हक है। वो हवा जब बॉर्डर क्रॉस करेगी तो कहीं ना कहीं भारत की पॉल्यूटेड, इंडिया की जो पॉल्यूटेड एयर है वो किसी आस पड़ोस के राष्ट्र में, आस पड़ोस के देश के अंदर जाएगी। क्यों? क्योंकि देखिए ये ओनरशिप हमारे पास नहीं है, ये पर्यावरण है। पर्यावरण पर, प्रकृति पर किसी भी एक व्यक्ति का, किसी एक देश का, किसी एक समुदाय का कोई अधिकार नहीं है, कोई स्वामित्व नहीं है। बल्कि ये तो ऐसी चीज़ें हैं जिस पर पूरी तरह से सभी लोगों का, यानी दुनिया के बाकी राष्ट्रों का भी हक है। यदि मान लेते हैं कि हम अपने environment को नुकसान पहुंचा रहे हैं, एयर पॉल्यूशन फैला रहे हैं, तो ऐसी पोजीशन में हम ये मान सकते हैं कि भाई देखिए, यदि हम अपने राष्ट्र में, अपने देश में एयर पॉल्यूशन फैला रहे हैं तो सिर्फ इसका नुकसान भारत को ही नहीं होगा बल्कि दुनिया के अन्य राष्ट्रों को भी हो सकता है। क्योंकि पर्यावरण या environment में जब भी पॉल्यूशन होगा, जब भी प्रदूषण फैलेगा, तो वो पूरी तरह से प्रदूषण को इफ़ेक्ट करता है। तो कॉमन्स क्या साझा संसाधन है जो किसी एक व्यक्ति के, किसी एक राष्ट्र के स्वामित्व में नहीं है, किसी एक समुदाय के स्वामित्व में नहीं है, बल्कि पूरा समुदाय जो है, पूरा समुदाय, बाकी के सभी राष्ट्र पूरी तरह से सा, साथ में मिलकर उनका इस्तेमाल करते हैं। तो ये वो संसाधन है कॉमन्स। देखिए, वैश्विक कॉमन्स उन क्षेत्रों को संदर्भित करता है। अब यहाँ पहले कॉमन्स की बात कर ली, ऐसे संसाधन जो समुदाय के द्वारा यूज़ किए जाते हैं, समुदाय के द्वारा साझी किए जाते हैं। अब वैश्विक कॉमन्स उस क्षेत्र को संदर्भित करते हैं जिसमें अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के द्वारा सामान्य जो शासन की ज़रूरतें होती हैं, आवश्यकता होती हैं, उसको वैश्विक कॉमन कहा जाता है। जैसे अंटार्कटिका के ऊपर जो ओजोन का छिद्र है उसकी खोज करना, ये वैश्विक कॉमन है। क्यों? क्योंकि ये उस क्षेत्र को संदर्भित कर रहा है जिसमें अंतर्राष्ट्रीय जो समुदाय हैं उसके द्वारा सामान्य शासन की ज़रूरत है, सामान्य आवश्यकता है कि आखिरकार दुनिया को पता तो चले कि आखिरकार पर्यावरण में क्या समस्याएँ चल रही हैं। जैसे अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन लेयर का डिप्लीशन जो हो रहा है, ओजोन छिद्र की जो खोज हुई है, उससे हमें पता चला है कि भाई पर्यावरण को काफ़ी नुकसान हो रहा है और पर्यावरण को बचाए रखने के लिए प्रयास किए जाने चाहिए। इसके अलावा देखिए, पृथ्वी का जो वायुमंडल है वो महासागर का जो लेवल बढ़ रहा है, महासागर तल का बढ़ना है वो, और इसी तरह की पारिस्थितिकी जो समस्याएँ हैं, इन सभी समस्याओं का सीधा सीधा संबंध टेक्नोलॉजी और औद्योगिक विकास से पूरी तरह से जुड़ा हुआ है। कैसे? देखिए, जैसे जैसे हम लोगों ने तकनीक का विकास किया, टेक्नोलॉजी उन्नत होती चली गई, टेक्नोलॉजी और औद्योगिकरण के कारण कहीं ना कहीं हमारे पर्यावरण को बहुत क्षति पहुँची है। इतिहास गवाह है इस चीज़ का कि जब हम लोगों के पास संसाधनों की कमी थी तब हमारा पर्यावरण बहुत ही साफ सुथरा था, हमारे पर्यावरण में प्रदूषण जो था वो बहुत ना के बराबर था और इंसान अपनी गतिविधियों से, मानव अपनी गतिविधियों से पर्यावरण को बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाता था। लेकिन जैसे जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, औद्योगिक विकास हुआ, हमारी टेक्नोलॉजी उन्नत होती चली गई, हमने मशीनों का प्रयोग करना शुरू किया, हमने गाड़ियाँ बनाना शुरू की और गाड़ियों का इस्तेमाल से हमने ट्रांसपोर्टेशन में आने जाने में गाड़ियों का इस्तेमाल किया, तो कहीं ना कहीं उनसे जो प्रदूषण निकल रहा था, औद्योगिक विकास से जो प्रदूषण हो रहा था, उसकी वजह से वैश्विक जो पर्यावरण था उस पर्यावरण को नुकसान हुआ। और यहाँ सिंपल सी एक ही बात निकल कर सामने आती है कि जो पर्यावरण को क्षति पहुँचती है वो कहीं ना कहीं इसका डायरेक्ट पारिस्थितिकी जो समस्याएँ हैं इनका डायरेक्ट एक रिलेशन है टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से, औद्योगिक विकास से। हमारी टेक्निक जैसे, हमारी तकनीक जैसे जैसे उन्नत होती चली जा रही है, हम लोग जैसे जैसे औद्योगिक विकास को करते चले जा रहे हैं, वैसे ही वैसे कहीं ना कहीं हम पर्यावरण को भी क्षति पहुँचा रहे हैं। देखिए, एक वैश्विक कॉमन की बात करें, वैश्विक कॉमन्स क्या हैं, तो वैश्विक कॉमन्स के रूप में बाहरी अंतरिक्ष का जो इतिहास दर्शाता है वो ये बात दर्शाता है कि इन क्षेत्रों के प्रबंधन उत्तर और दक्षिण के बीच की असमानताओं से पूरी तरह से प्रभावित है। जो वैश्विक कॉमन्स हैं, अंतर्राष्ट्रीय जो समुदाय है और वैश्विक कॉमन्स की ज़रूरत अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के शासन की जो ज़रूरत होती है, आवश्यकता होती है, उसके लिए होती है। जैसे कि पृथ्वी का जो वायुमंडल है, महासागर का जो तल बढ़ रहा है और इसी तरह की जो संबंधित पर्यावरण संबंधी, पारिस्थितिकी संबंधी जो समस्याएँ हैं, ये सारी समस्याएँ वैश्विक कॉमन के रूप में कहीं ना कहीं बाहरी अंतरिक्ष का इतिहास दर्शाती हैं और इस बात से ये चीज़ निकल कर सामने आती है कि जो उत्तर और दक्षिण के बीच की जो असमानताएँ हैं उनसे पूरी तरह से प्रभावित है। क्योंकि देखिए, जो पहली दुनिया के देश हैं ग्लोबल नॉर्थ, वो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं और डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वो ये मानती हैं कि भाई देखिए तीसरी दुनिया के देशों में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, यहाँ संसाधनों का प्रयोग कम से कम किया जाना चाहिए ताकि आगे हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर सकें, अपने पर्यावरण को कम से कम नुकसान पहुँचाएँ। लेकिन जो ग्लोबल साउथ है, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, इनका अपना पर्सपेक्टिव है, इनका अपना व्यू है। ये ये बात मानते हैं कि भाई देखिए पहली दुनिया के देशों के अंदर जनसंख्या कम है, लेकिन इनका कार्बन उत्सर्जन पर व्यक्ति बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि ये इतना ज़्यादा औद्योगिकरण कर चुके हैं इतिहास के अंदर और वर्तमान समय में भी कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि हमारी जनसंख्या ज़्यादा है तो हमें थोड़ा सा तो डेवलपमेंट करने के लिए थोड़ा सा औद्योगिक विकास करना ही पड़ेगा, तभी हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं, अन्यथा हम आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाएंगे। तो देखिए ये जो असमानताएं हैं नॉर्थ एंड साउथ के बीच में, फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के बीच में, ये कहीं ना कहीं पर्यावरण को बहुत ही ज़्यादा क्षति पहुंचा रही हैं। देखिए अंतर्राष्ट्रीय जो पर्यावरण कानून और जो इसके नियमों का विकास हुआ है, उन नियमों के अनुप्रयोग और उनकी व्याख्या में विकासशील देशों की जो विशेष ज़रूरतें हैं उन्हें ध्यान में रखा जाना चाहिए, ऐसा ग्लोबल साउथ का मानना है, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का मानना है। क्यों? क्योंकि जैसा कि हम लोगों ने चर्चा करी है कि ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ दोनों की अलग अलग ज़रूरतें हैं। माना कि ग्लोबल नॉर्थ की जनसंख्या कम है, वहाँ लोग बहुत कम हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, लेकिन उनका पर व्यक्ति जो कार्बन उत्सर्जन है वो बहुत ज़्यादा है, जबकि ग्लोबल साउथ में जनसंख्या ज़्यादा है। यदि उनका कार्बन उत्सर्जन पर व्यक्ति के हिसाब से निकालें तो वो पर व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन ग्लोबल नॉर्थ की तुलना में काफ़ी पीछे नज़र आता है। ऐसे में इनका ये मानना है कि भाई देखिए जो विकासशील देश हैं इनकी कुछ विशेष ज़रूरतें हैं, इन्हें अभी डेवलपमेंट करना है, इन्हें अपनी ज़रूरतों को पूरा करना है और इनकी इन विशेष ज़रूरतों को ध्यान में रखकर ही अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण कानून बनाए जाएं, अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण को बचाए रखने के लिए नियम, कायदे कानून, उनका कैसे इस्तेमाल किया जाएगा, उनकी कैसे व्याख्या होगी, इन सभी चीज़ों में जो ग्लोबल साउथ है, यानी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, विकासशील कंट्रीज़ हैं, विकासशील देश हैं, उनकी ज़रूरतों को ध्यान में रखा जाना चाहिए। और इसी वजह से 1992 का जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था रियो डी जेनेरो में, वहाँ एक रियो घोषणा पत्र में ये बात स्वीकार की गई थी कि भाई साझा लेकिन अलग-अलग जिम्मेदारियाँ हैं। ये सिद्धांत क्या है? देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, साझा लेकिन अलग-अलग जिम्मेदारियाँ। अब माना कि पर्यावरण हम सबकी साझा जिम्मेदारी है, साझा संपत्ति है, साझा संपदा है, लेकिन इस पर्यावरण को बचाए रखने के लिए हमारी जिम्मेदारियाँ अलग-अलग हैं। क्यों? क्योंकि global north, first world countries, developed countries, विकास, विकासशील देश, विकसित देश, सॉरी, विकसित देश, विकसित देशों का जो प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन है वो बहुत ज़्यादा है, इसलिए पर्यावरण को नुकसान ये लोग ज़्यादा पहुंचा रहे हैं। तो विकासशील देश ये मान रहे हैं कि भाई देखिए, हम प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन बहुत कम मात्रा में करते हैं, तो ऐसे में हमारी जिम्मेदारियां पर्यावरण को बचाए रखने के लिए कहीं ना कहीं ग्लोबल नॉर्थ के देशों की तुलना में कम हैं। तो पर्यावरण हमारी साझा संपदा, साझी संपत्ति जरूर हो सकता है, लेकिन इसे बचाए रखने के लिए, इसके नुकसान की भरपाई के लिए हम सभी की जिम्मेदारी अलग-अलग है। तो ये पहली बार ये तर्क दिया गया 1992 के रियो डी जेनेरियो पृथ्वी सम्मेलन के अंदर कि पर्यावरण साझी संपदा जरूर है, लेकिन इसे बचाए रखने के लिए हमारी सबकी अलग-अलग जिम्मेदारियां हैं। इसके बाद देखिए 1992 में जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, अर्थ समिट हुई थी, उस रियो घोषणा पत्र में सामा, सा, सामान्य लेकिन अलग-अलग जिम्मेदारियों का जो सिद्धांत इस्तेमाल किया गया, साझा संपदा है हमारा पर्यावरण, लेकिन हमें इसको बचाने के लिए अलग-अलग जिम्मेदारियां निभानी है। और यह बात कही गई कि जो विकासशील देश हैं, इन विकासशील देशों की कुछ विशेष जो ज़रूरतें हैं, इन ज़रूरतों को भाई ध्यान में रखकर ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सभी प्रकार के पर्यावरण को बचाए रखने के लिए जो कानून बनाए जाएंगे, नियम बनाए जाएंगे, कायदे बनाए जाएंगे, और उन नियम कायदे कानूनों की जो व्याख्या होगी और उन्हें लागू करने के लिए जिन बातों का ध्यान में रखा जाएगा, उनमें सबसे महत्वपूर्ण बात होगी कि विकासशील देशों की विशेष ज़रूरतों का ध्यान रखा जरूर जाए। क्यों? क्योंकि यहाँ ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ की साझा संपदा है पर्यावरण, लेकिन इसे बचाने की दोनों की जिम्मेदारियां अलग-अलग हैं।
उन्नीस सौ बानवे में जलवायु परिवर्तन पर एक संयुक्त राष्ट्र ढांचा सम्मेलन हुआ था, U N F C C C. इसमें समानता के आधार पर और उसकी, उनकी जो साझा लेकिन अलग-अलग जिम्मेदारियाँ और उनकी क्षमताओं के अनुसार जलवायु प्रणाली की रक्षा करने पर बहुत ज़्यादा दो जोर दिया गया था। इसी जो जलवायु परिवर्तन संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में ये बात कही गई थी कि भाई देखिए कि समानता के आधार पर साझा संपत्ति, संपदा, साझा संपत्ति ज़रूर है पर्यावरण, लेकिन हमारी अलग-अलग जिम्मेदारियां हैं और हमें ये बात भी ध्यान रखनी है कि अपनी क्षमताओं के अनुसार ही हम अपनी जलवायु प्रणाली की रक्षा करने पर जोर दें। ऐसा नहीं है कि देखिए हमारी क्षमता तो है नहीं, हम जलवायु प्रणाली की रक्षा इतनी कर नहीं सकते, लेकिन हम जोर दिए जा रहे हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए। तो यहाँ 1992 का जो रियो डी जेनेरियो में सम्मेलन में ये बात कही गई थी कि साझा लेकिन अलग-अलग जिम्मेदारियाँ, ये दोबारा वहीं से बात निकलकर हमारे सामने आई है। इसके बाद देखिए उन्नीस सौ सत्तानवे में, 1997 में, 1992 के पृथ्वी सम्मेलन के बाद सेकंड बहुत इम्पोर्टेंट जो पर्यावरण मुद्दे को लेकर बात उठी वो 1997 में जापान का क्योटो एक शहर है, वहाँ पर kyoto protocol हुआ, एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ। जो समझौता ये कहता है कि जो औद्योगिक देशों के लिए ग्रीन हाउस गैस, गैस के उत्सर्जन में कटौती के लिए लक्ष्य लक्ष्य निर्धारित करता है। और इस kyoto protocol के अंतर्गत ये बात मानी गई कि भाई जो उन्नीस सौ बानवे में U N F C C C में जो बात परिभाषित की गई है, उस परिभाषा के आधार पर ये सहमति बन रही है कि भाई हम साझा तो संपत्ति पर्यावरण हमारा ज़रूर है, लेकिन अलग-अलग जिम्मेदारियां भी हैं और हम अपनी क्षमताओं के अनुसार ही जलवायु की जो प्रणाली है उसकी रक्षा करने पर जोर देंगे। तो ये 1992 में रियो डी जेनेरियो का पृथ्वी सम्मेलन पहली, पहला बहुत अहम कदम रहा है पर्यावरण को बचाए रखने के लिए। उसके बाद 1992 में यूएन संयुक्त राष्ट्र संघ का जलवायु परिवर्तन पर एक ढांचा सम्मेलन हुआ था। वो, वो ये बात कहता था कि भाई देखिए अपनी क्षमताओं के अनुसार ही हम जलवायु प्रणाली की रक्षा करने पर जोर देंगे। और 1997 kyoto protocol जापान के अंदर, इसमें ये बात एक्सेप्ट कर ली गई, ये बात मान ली गई कि भाई सहमति बन गई कि जो औद्योगिक देशों के लिए ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन में कटौती के लिए जो लक्ष्य निर्धारित किया गया है, ये लक्ष्य को परिभाषित करके सिद्धांत के आधार पर सहमति बनी कि भाई हाँ ठीक है, उत्सर्जन ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कटौती की जानी चाहिए और कटौती होनी चाहिए, तभी हमारे पर्यावरण का, हमारे वैश्विक पर्यावरण का संरक्षण संभव हो पाएगा।
साझा संपत्ति, जैसा कि मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ, साझा संपत्ति एक ऐसा सिद्धांत है जो ये बात बताता है कि जिसके पास प्रकृति के उपयोग, जिसके पास प्रकृति उपयोग के स्तर, पारस्परिक समझ और प्रथाओं के साथ दिए गए संसाधनों के रखरखाव के संदर्भ में अधिकार और दोनों कर्तव्य हैं। यानी साझा संपत्ति का मतलब सिर्फ इस्तेमाल करने से नहीं है कि पर्यावरण हमारी साझा संपत्ति है, पारिस्थितिकी हमारी साझा संपत्ति है, हम इसका अच्छे से इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन इसे बचाए रखने के लिए अपने कर्तव्य पूरे नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। साझा संपत्ति एक ऐसे सिद्धांत को बताता है जिसका, जिसके पास प्रकृति, उसके उपयोग का किस लेवल तक पर्यावरण का, प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग किया जाएगा, उनको पारस्परिक समझ और प्रथाओं के साथ साथ संसाधनों का जो रख रखाव है उसके संदर्भ में अधिकार और अधिकारों के साथ साथ कर्तव्य, यानी कितना हम इस्तेमाल करेंगे पर्यावरण का अपने डेवलपमेंट के लिए, लेकिन पर्यावरण को बचाए रखने के लिए हम हमारी जिम्मेदारियां क्या-क्या हैं, हमारे कर्तव्य क्या-क्या हैं, ये दोनों ही बातों का अधिकार और कर्तव्य, इन दोनों का ही मिक्सचर साझा संपत्ति के अंतर्गत इस्तेमाल किया जाता है।
उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।